अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं shaheda परवीन हाजिर हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दलिया की बहुत ही टेस्टी सी खिचड़ी, जिसे आप सुबह के नाश्ते में खाएं और अपने बच्चों को बना के दें। ये एक बहुत ही हेल्दी भी है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। daliya ki khichdi बनाने के लिए यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप दलिया लिया है। इसे मैंने ड्राई रोस्ट करके और रात में भिगो दिया था। और इसी के साथ यहाँ पर मैंने दो से तीन छोटे साइज़ के टमाटर लिए हैं और साथ ही में मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है। और इसी के साथ एक छोटा गाजर मैंने इस तरह से थोड़ा मोटे टुकड़ों में काट लिया है। और यहाँ पर वन फोर्थ कप मटर के दाने हैं और इसके साथ एक इंच का टुकड़ा अदरक का, जिसे मैंने ग्रेट करके रखा है। और एक छोटा चम्मच भर के यहाँ पर साबुत ज़ीरा है और तीन से चार हरी मिर्च है। तो मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा रख सकते हैं। तो चलिए दलिया को बनाना शुरू करते हैं। और यहाँ पर अभी ये कुकर मैंने गैस पे रख दिया है और फ्लेम को मैंने लो टू मीडियम पे रखा है। और एक चम्मच भर के मैंने यहाँ पर घी को डाला है। और घी के गर्म होने के बाद मैंने यहाँ पर जो ज़ीरा अभी आपको दिखाया था उसे मैंने इसमें डाल दिया है। और इसी के साथ तीन से चार पिंच हींग है, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और फ्रेंड्स, ज़ीरा अच्छे से फ्राई हो गया है तो इसमें अब जो प्याज को भी मैंने आपको दिखाया था उसे हम इसमें शामिल कर देंगे। तो प्याज को हमें किसी कलर का नहीं करना है, बस इसे घी में भून लेना है प्याज को। और एक मिनट तक के भूनने के बाद यहाँ पर जो हरी मिर्च अभी मैंने आपको दिखाई थी उसे इसमें डाल दिया है। और इसी के साथ जो अदरक अभी मैंने ग्रेट करके रखा था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। और आप चाहें तो अदरक को बारीक काट सकते हैं। और अदरक हरी मिर्च को डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक के भून लेंगे। और इसके बाद जो टमाटर को अभी मैंने आपको दिखाया था उसे भी हम इसमें शामिल कर देंगे। तो यहाँ पर जो टमाटर हैं उसे मैंने कुकर में डाल दिया है। और टमाटर को डालने के बाद प्याज के साथ हम इसे फिर से एक बार भून लेंगे। और इसके बाद हम इसमें नमक डाल देंगे ताकि टमाटर अच्छे से जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं।
तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच भर के मैंने नमक डाला है। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम और ज़्यादा रख सकते हैं। और नमक को डालने के बाद इसे एक बार और चला देंगे और इसके बाद हम इसमें दो मिनट के लिए ढक्कन लगा देंगे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएं। और दो मिनट बाद मैंने ढक्कन को हटा दिया है और ये देखिए फ्लेम को मैंने लो कर दिया था, तो टमाटर हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। और इसके बाद यहाँ पर एक छोटा चम्मच भर के मैंने रेड चिली पाउडर का भी यूज़ किया है। तो आप चाहें तो सिर्फ हरी मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर भी इसमें ऐड किया है। तो हल्दी और मिर्च को डालने के बाद हम इसे एक मिनट तक के भून लेंगे। और इसके बाद यहाँ पर जो गाजर को अभी मैंने आपको दिखाया था उसे हम इसमें शामिल कर देंगे और इसी के साथ जो मटर है के दाने हैं उसे भी हम इसमें डाल देंगे। तो गाजर और मटर को डालने के बाद इसमें अब हम दलिया को शामिल कर देंगे। और आप इसमें आलू का भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने आलू नहीं डाला है। और दलिया को डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, दलिया हो या खिचड़ी हो, ये थोड़ी गीली ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैंने पानी का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा किया है। तो यहाँ पर मैंने दो कप भर के इसमें पानी का यूज़ किया है। आपको अगर थोड़ा सा आ, कम गीली दलिया पसंद हो तो आप पानी का यूज़ कम कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप भर के पानी डाला है इसमें। और इसके बाद हम इसमें ढक्कन लगा देंगे और एक एक से दो सीटी ले लेंगे, क्योंकि दलिया तो हमारा पहले से ही भीगा हुआ था तो ये जल्दी ही गल जाएगा। और फ्रेंड्स, दो सीटी हो गई है और इसके बाद मैंने फ्लेम को लो करके दस मिनट तक के इसे और कुक कर लिया था। तो यहाँ पर कुकर का ढक्कन हटा लिया है और ये देखिए हमारी दलिया देखने से ही लग रही काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो चलिए इसे चला देते हैं। और इसके बाद एक छोटा चम्मच भर के मैंने इसमें गरम मसाला पाउडर का यूज़ किया है। आप मार्केट का भी गरम मसाला पाउडर इसमें यूज़ कर सकते हैं, मैंने घर का यूज़ किया है। और गरम मसाले को डालने के बाद हम इसे एक बार फिर से अच्छे से मिला देंगे। तो फाइनली फ्रेंड्स, हमारा दलिया daliya ki khichdi यहाँ पर तैयार हो चुकी है। और इसमें लास्ट में मैंने धनिया पत्ती का यूज़ किया है।
तो आइए इस daliya ki khichdi को प्लेट में निकाल लेते हैं। और यहाँ पर मैंने ये प्लेट ले ली है और इसमें मैंने daliya ki khichdi को निकाल लिया है। तो फ्रेंड्स, हमारा बहुत ही, हमारी बहुत ही टेस्टी सी daliya ki khichdi बिल्कुल परफेक्ट तरह से तैयार है। आप इसे सुबह के नाश्ते में खाएं, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, आप इसे सुबह के नाश्ते में खाएं और अपने बच्चों के लिए इसे बनाएं और अपने घर वालों के साथ इसका मज़ा लें daliya ki khichdi का। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह एक और नई रेसिपी में जल्दी ही मिलूंगी। तब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।
अस्सलाम।